हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे SUPER FAST STUDY पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे फ्रंट पेज पे क्या लिखा हुआ है, railway group D result cancel होना चाहिए, बेरोजगारों के साथ धोखा हुआ है। जी हाँ, बहुत बड़ा धोखा हुआ है। जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे, बाकी के यूट्यूबर भाइयों ने बनाया है, आपने काफ़ी सारे वीडियो देखे होंगे। किसी के 148 नंबर आ रहे हैं, किसी के 101 नंबर आ रहे हैं, किसी के 118 आ रहे हैं, किसी के 110, किसी के 120। ये कैसा नॉर्मलाइजेशन है? क्या किसी नॉर्मलाइजेशन में आप 100% में 150% दे सकते हैं? ये तो फिर वही बात हुई कि अपने मन से आपने किसके किसके नंबर बढ़ाया है और किस लिए बढ़ाया है, ये तो आप ही जानेंगे। रेलवे बोर्ड ने अपने मन से नंबर बढ़ाए हैं, किसी के 67 से 60 हो गए हैं और किन्हीं के तो 37 से 73 हो गए हैं, किसी के 50 से 86 हो गए हैं, किसी के 70 से 56 हो गए हैं। तो ऐसा रिजल्ट क्या इसीलिए आपने इतना दिन लिया था कि इतना त्रुटिपूर्ण रिजल्ट आप लेके आएँगे ग्रुप डी का? कट ऑफ इतनी हाई और नॉर्मलाइजेशन के नाम से तो आपने पूरा ही बच्चों को ठग दिया। तो मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि ये जो रिजल्ट है ये खारिज होना चाहिए और फिर से एक रिजल्ट आना चाहिए और जिसमें नॉर्मलाइजेशन नहीं होना चाहिए। आप बंद करिए अपना नॉर्मलाइजेशन, आप बिना नॉर्मलाइजेशन के कट ऑफ निकालिए, तब हम मानेंगे, हमको रॉ मार्क्स दिखाइए अपना। आप ऐसे कैसे नॉर्मलाइजेशन करके किसी का भी कितना भी नंबर बढ़ा देंगे? 150 नंबर कैसे हो सकता है किसी का? 148 हो सकता है क्या? क्या बात यही था आपका रिजल्ट एररपूर्ण, यही था त्रुटिपूर्ण रिजल्ट रेलवे का, जिसका हम इंतजार कर रहे थे, जिसमें 3 महीने लग गए। बहुत अच्छा लगा जब ऐसा रिजल्ट आया। तो लोग इतने मेहनत कर रहे हैं, दिन रात पढ़ रहे हैं, क्या ऐसा रिजल्ट की उम्मीद करते हैं वो लोग, जिसमें आपने किसी किसी को तो 148 दिया है? और ये, ये सब ठीक नहीं है छात्रों के साथ। तो मैं तो यही कहूँगा कि छात्रों के साथ ठीक नहीं हुआ है और ऐसा होना भी नहीं चाहिए। और ये रिज़ल्ट जो है ये कैंसिल होना चाहिए और जो रॉ मार्क्स है उसके ऊपर रिजल्ट आने चाहिए। नॉर्मलाइजेशन वाला मार्क्स बिल्कुल नहीं चलेगा। नॉर्मलाइज मार्क्स को आप हटाइए, भले कट ऑफ कम रहेगा, 50 रहे, लेकिन रॉ मार्क्स के ऊपर आना चाहिए। तो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी बात सही लग रही है तो कमेंट करें, बताएं और बिल्कुल कोशिश करें कि ये जो रिज़ल्ट है वो कैंसिल कराएं आप लोग।